दुआ भी लगे ना मुझे, तब भी लगे ना मुझे, जब उसे दूर को मेरे तू लगा है जब ते जनकुक सुए में थे ताब रूम का डोर नाख होता है और जब जाता जनकुक जर्बाजा उपन करते हैं तो जनकुक सौफ हो जाता है अबू, अम्मू, आप दोनों एहाबार? तू क्यों इतना सोक हो रहा है? हाँ, हाम ही है, कोई भूत नहीं है ने अबू, मैं सोका हो रहा हूँ, मैं तो उसी अपने क्या करूँ? हटो तुम, हम दोनों को अंदर आने दो अब वो अंदर क्यों आना है बाहर है ना बाहर जाके बात करते है तु इतना डरा हुआ क्यों लग रहे है अंदर कुछ है क्या ए बोल जीन और आडेम अंदर आ जाते है जंकुक ए लड़की आपर क्या कर रहे है वो भी तुम्हारे रूम मे बोलो जंकुक चुप क्यों हो उन सबी की आवद सुन पे ऊड़ जाती है इतना ओज क्यों रही है जंकूप तब ही ते की नजर समने खरे आरे मोर्चीन की उपर जाती है आप लोग कौन है जंकूप इनोग कौन है ते है असल में इन लोग मेरा अबवाम है मेरे के साधी होने से पहले मेरी इंप्रेस डाउन हो गई है बोलो जंकूप ए लग की कौन है और ए लग की तुम्हारे रूम में क्या कर रही है ओ अम्वी एना एना मेरी गल्फरेंड है हाँ क्या कहा तुमने ए लग की तुम्हारी गल्फरेंड है बट देखने में तो बहुत ही छोटी लग रही है तो मुझे पॉलेज स्टूडेंट लग रहे है वह अपू यह ना कॉलेज इस्टूडेंट ही है और मैं इससे बहुत प्यार करता हूँ आपू मैं उससे ही शादी करना चाहता हूँ रियली बट मुझे तो अभी फी एकिर नहीं हो रहे है विकोज तुमने तो शादी ना करने कर सपत लिया था ना ओ ओ तो अमी में तो तेर को देखने से पहले कहा था ना बट ओ सपत अभी में कंसिल कर दिया नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता हमारे फैमिली में एक ही वर सपत लेता है और तुम अब साधी नहीं कर सकते हैं हाँ अमी बाट मुझे तो तेल को साधी करना है तो अब मेरा क्या होगा? मैं तो जंकुक से प्यार करती हुना और जंकुक से साधी नहीं हुआ तो मेरी क्या होगी? बेटा तू चिंदा मत करो में हुना, में तुमारे साधी बहुत ही अच्छे लैरकों से कराऊंगी ओ भी जंकुक से अच्छा सच में अंटी, मुझे तो एकिनी नहीं हो रहे है तेल तुम ऐसा कैसे बोल सकते हो? तुम तुम उसे प्यार करते हो ना तो ऐसे कैसे किसी और से शादी कर सकते हो तुम? आरे क्यों नहीं कर सकते हो मैं? तुमने तो शबत लाए ना तो फिर मुझे तो अपनी लाइफ में एक लाइफ पढ़ना चाहिए ना, जिसका सहथ में अपनी लाइफ की तारे बते श्यार कर सकूँ और उसके साथ अपनी जिन्दे की बिदा सको ते तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो तुम जानते हो ना मैं तुम इसे कितना प्याँ करता हूँ मैं तुम्हारे भी न जी नहीं पाऊंगा ते प्लीज ते तुम मैं ऐसा मत करो मुझे लगता है मेरा बेटा सच में एक बुद्धु है मेरा बेटा एक कॉलेज प्रोपेसर वो के विए इस समझ रही पा रहे है कि ते और उसके अम्मी उसके सथ मजग कर रहे है हाँ मजग कर रही हूँ मैं तो अल्रेडी ते को जानती हूँ जंकूप तुम इतना भी नहीं जानते हो मैं जीवन की दोस्ट हूँ तो अफियसली में उसकी मॉम से तो मिलूंगी इतना तो कॉमन से तुम्हारे अंदर होना ही चाहिए ना इसका मतलब तुम अबू अम्मू को जानते हो हाँ बेटा अक्सर तेसे बात होती रहती है इसका मतलब अबू अम्मू तेसे अब लोगो कोई प्रॉब्लिम नहीं है ना नहीं बेटा हमें ऐसे कोई प्रॉब्लिम नहीं है हम लोग तो खूदी तुम्हारे साथी तेसे कराना चाहते थे बर तुम तो राजी नहीं हो रहे थे तुम्हें याद है जंगो तुम्हारे अम्मी हारोग एक लेर्की के बारे में बोलती थे तो ओ ते ही थे इसका मतलब अब लोग मेरे साथ ये तेसे कराऊगे अफकोर्स बेटा ते इतनी अच्छी लेंकी है और ओ स्रेफ हमारे घर के बोहु बनेगी तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि तुम मेरे अब्बु अम्मु को जानते हो क्योंकि अगर में बता रहे थे तो तुम इतना जो अप्बु अम्मु से रिक्वेस्ट कर रहे थे और कितनी च्यूट के तरह तुम डो रहे थे उने देखते क्या नहीं न तो इसलिए अने नहीं बताया ते तुम बहुत नौटी होते जा रही हो पहले तो तुम इतनी नौटी नहीं थी तुम भूल रहे हो जंकू तुम्हारे साथ रहते रहते मुझे तुम्हारी आदत लग चुके है अच्छा मेरी जान तो अगर मेरी जान से में कुछ चाहूंगा तो ओ देगी क्या क्यों नहीं एक बार बोल कर तो देखो देन करणे के तुझे शेए इस तब फिर किसी को ना देखा तकी मेरा पहरा जुनू मेरा पहरा जुनू इशक आकरी है तू मेरी जन्दगी है तू तब मेरी जन्दगी है तू झाल, झाल, झाल